Guys as a beginner photographer सही लेंसेज को चूज करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि अगर आप सही लेंसेज चूज नहीं कर पाएंगे अपनी बिगिनिंग में, या फिर आप अगर इंटरमीडिएट फोटोग्राफर भी है तो आप ज़्यादा कुछ सीख नहीं पाएंगे और लेंसेज आते भी महंगे हैं, आपकी एक गलत परचेज भी आपको काफ़ी महंगी पड़ सकती है। तो बहुत सारे बिगिनर्स को ना कन्फ्यूजन होता है कि मैं कौन सा लेंस ऐसा परचेज करूँ जिससे मैं ज़्यादा कुछ सीख पाऊँ। तो आज की वीडियो इसी टॉपिक के ऊपर है। आज मैं आपको चार ऐसे लेंसेज बताने वाला हूँ कि मैं जब बिगनर था या फिर मैं अपने आप को अभी भी एक बिगनर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखूँ तो मैं कौन से वो लेंसेज परचेज करूंगा जिससे मैं ज़्यादा कुछ फोटोग्राफी में सीख पाऊंगा। और अगर आप बिगनर हैं, इंटरमीडिएट है, हॉबीस्ट है, आपको हॉबी है फोटोग्राफी करने की, तब भी आपको ये लेंसेज काफ़ी काम आएंगे। मतलब नॉर्मल यूज़ में भी एक लेंस काफ़ी कमाल के हैं। तो ये चारों लेंस जो आज मैं आपको बताने वाला हूँ ये बेस्ट है, और ये क्यों बेस्ट है वो भी आपको वीडियो के एंड तक पता चल जाएगा। तो बिना टाइम वेस्ट के करते हैं इस वीडियो को शुरू और देखते हैं कौन से ऐसे चार लेंसेज हैं जो मैं आपके लिए शॉर्ट लिस्ट करके आया हूं और आपको जरूर वो खरीदने चाहिए। लेंसेज के बारे में बताने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जितने भी लेंसेज मैं इसमें बता रहा हूँ वो क्रॉप सेंसर कैमरा बॉडीज़ के साथ कंपेटेबल है। यानी कि जितने भी क्रॉप सेंसर कैमरा होते हैं ना, M fifty mark two, seventy D, eighty D, ये तीस चालीस हज़ार, पचास हज़ार, अस्सी हज़ार, एक लाख, डेढ़ लाख तक की रेंज में मैक्सिमम जो क्रॉप सेंसर बॉडीज आती है ना उसके साथ ये लेंसेज कंपेटेबल है। अगर आपको फुल फ्रेम के लिए भी चाहिए अलग से वीडियो तो आप कमेंट करके बताइए, मैं उस तरह की फुल फ्रेम की जो लेंसेज है वो भी उस पर भी एक स्पेशल वीडियो लाने की पूरी कोशिश करूंगा। एंड I hope आप में से काफ़ी सारे बिगनर जो है वो क्रॉप सेंसर बॉडी ही यूज़ कर रहे होंगे। मैं भी उस टाइम पे यही यूज़ कर रहा था और बिगनर के हिसाब से वही बेस्ट रहती है। अब बात करते हैं सबसे पहले लेंस की जो मैं आपको रिकमेंड करना चाहूंगा। तो सबसे पहला लेंस जो हर एक बिगनर खरीदता है वो है fifty M M E F one point eight. ये लेंस क्यों खरीदना है? क्योंकि ये वैल्यू फॉर मनी है। इसका जो प्राइस है उसके हिसाब से आपको जो फीचर्स मिलते हैं काफ़ी कमाल के हैं। सबसे पहली बात, fifty M M one point eight आपको कमाल की परफॉर्मेंस देता है जब आप लो लाइट फोटोग्राफी करते हैं, आप पोर्ट्रेट करते हैं। हम जब भी कोई D S L R camera लेते हैं हमें सबसे पहले एक चीज़ चाहिए होती है, वो होता है बैकग्राउंड ब्लर। हम क्यों लेते हैं? अक्सर इसीलिए लेते हैं जब हम फोटोग्राफी करते हैं कि हमें बैकग्राउंड ब्लर ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा। तो एक बिगिनर के दिमाग में जब ये होता है ना कि मेरे को ज़्यादा से ज़्यादा बैकग्राउंड ब्लर चाहिए तो उसको एक प्राइम लेंस की नीड होती है। तो वो प्राइम लेंस है fifty M M one point eight, जो I think almost her beginner को अपने पास रखना चाहिए, क्योंकि इसका प्राइस भी कम है। वैसे तो 85 भी अच्छा, 35 भी अच्छा, बट उनके प्राइस अलग हो जाते हैं। बट फिफ्टी एम एम का प्राइस काफ़ी बढ़िया, बजट फ्रेंडली लेंस है। इस लेंस से आपको क्या फ़ायदा मिलेगा? इस लेंस से फ़ायदा आपको ये मिलेगा कि आपको प्राइम लेंस के साथ कैसे काम करना है उसका आपको एक्सपीरियंस होगा। इसके अलावा फिक्स लेंस जो होते हैं जिनकी फोकल लेंथ हिलती नहीं है, बिल्कुल फिक्स रहती है, उन तरह के लेंसेज के साथ आपने कैसे काम करना है उसका भी आपको आइडिया होगा। और आपको लो लाइट फोटोग्राफी में किस तरह से वाइड अपर्चर के साथ काम करना होता है, कैसे ये परफॉर्म करता है, उसका भी आपको अच्छे से एक्सपीरियंस होगा। तो एक बिगिनर जिसने अगर नया नया कैमरा लिया है वो 50 एम एम को जब यूज़ करेगा वो काफ़ी अच्छे से सीख जाएगा कि कैसे प्राइम लेंस के साथ काम करना होता है, क्योंकि आपकी किट लेंस में काफ़ी हद तक अच्छी स्टेबलाइजेशन होती है। बट इस तरह की 50 M M 1.8 prime lens जैसे लेंसेज में आपको स्टेबलाइज करना पड़ता है ज़्यादा अपने हाथों को, ताकि आप फोटोज़ को शार्प ले पाए। और जितना वाइड अपर्चर होता है उतना ही मुश्किल होता है शार्प फोटोज़ को लेना, क्योंकि आपका अपर्चर बहुत ज़्यादा वाइड होता है, डेप्थ ज़्यादा होती है। तो पहला लेंस है 50 एम एम। और इसकी एक बात और मेरे को खास बात लगती है, एज ए प्राइम लेंस इसकी फोकल लेंथ जो है ना 50 एम एम वो काफ़ी नॉर्मल है। आप छोटे से रूम में शूट करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं, बाहर जा रहे हैं तो भी कर सकते हैं। मतलब ऑलराउंडर कहते हैं ना कि एक कॉमन फोकल लेंथ है वो है 50 एम एम, तो काफ़ी बढ़िया है स्पेशली पोर्ट्रेट के लिए, नॉर्मल प्रोस्पेक्टिव फोटोज़ के लिए, या फिर लो लाइट के लिए, या फिर बैकग्राउंड ब्लर के लिए। तो पहला लेंस मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आपके पास 50 एम एम नहीं है तो आज ही इसे परचेज कर ले, तो सबसे पहला लेंस है जो आपके पास होना चाहिए। एंड गाइज इन सभी लेंसेज के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप वहां से इस लेंसेज को परचेज कर सकते हैं। दूसरा लेंस जो मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा वो है एक ऑलराउंडर लेंस। ये लेंस अगर आपके पास है तो आप काफ़ी हद तक फोटोग्राफी में एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। अब क्या होता है, हम एज ए जब बिगिनर फोटोग्राफी करते हैं, जब हम बिगिनिंग करते हैं तो हमें सारी फील्ड्स का थोड़ा थोड़ा आइडिया होता है। स्ट्रीट हो गया, वाइल्ड लाइफ हो गई, कमर्शियल हो गया, हमें उस टाइम पे क्लियर नहीं होता कि हमें क्या करना है, या फिर हमारी हॉबी भी है तो भी हमें पता नहीं होता कि हमें किस तरह की फोटोग्राफी में मज़ा आएगा। तो हम क्या करते हैं, हम अलग अलग तरह की फोटोग्राफी ट्राई करते हैं। तो इस तरह के सिचुएशन में आपने यूज़ करना है कैनन का 18 to 135 mm lens. ये बहुत ही बढ़िया लेंस है। क्यों बढ़िया है मैं इसको बताता हूँ। सबसे पहले तो इसकी फोकल लेंथ, इसकी फोकल लेंथ जाती है 18 से लेके 135, 18 हो गया वाइड, 135 हो गया जूम। तो आप वाइड से लेके जूम तक काफ़ी अच्छा जो है फोकल लेंथ जो है इस लेंस से ले सकते हैं, आपको बार बार लेंस बदलने की नीड नहीं है। दूसरी बात ये गाइस, ऑलराउंडर इसलिए क्योंकि अगर आप स्ट्रीट करते हैं, आप कैंडिड करते हैं, आप कमर्शियल करते हैं, वेडिंग्स करते हैं, आप हर तरह के सिनेरियो में इस लेंस से काम ले सकते हैं, क्योंकि इस लेंस से आप जब चाहे वाइड एंगल ले सकते हैं, जब चाहे काफ़ी हद तक जूम ले सकते हैं। 135 ज़्यादा जूम तो नहीं है, बट हाँ इतना है आपको यहाँ से लेके थोड़ा बहुत दूर जो है 2 फुट 3 फुट तक जो है आराम से जो है जूम करवा देगा, उससे ज़्यादा भी करवा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है ऐसी। तो ये जो है काफ़ी कमाल का लेंस है। अब हम जब किट लेंस यूज़ करते हैं हमें मिलता है उसके साथ अठारह पचपन एम एम लेंस, बट ये वाला है अठारह एक सौ पैंतीस, यानी 55 से भी ज़्यादा हो गया, 55 से भी काफ़ी ज़्यादा हो गया। तो 135 तक की जो एक्सटेंड हम करते हैं फोकल लेंथ वो काफ़ी कमाल की, जिससे आप और भी ज़्यादा जूम करके और भी अच्छी कॉम्पोजिशन कर सकते हैं। और एक बात का हमेशा ध्यान रखना गाइस, जिस भी लेंस में जितना ज़्यादा जूमिंग रेंज होता है, जैसे 18 से 135, तो जब आप जितना मैक्सिमम 135 एम एम पर जूम करेंगे, जितना ज़्यादा आप जूम करेंगे उतना ही बैकग्राउंड ब्लर आपका होएगा फोटोज़ में। तो जब आप फोटो खींचेंगे 18 एम एम पे तो फोटोज़ में बैकग्राउंड ब्लर कम आएगा, और 135 एम एम पर क्लिक करेंगे तो बैकग्राउंड ब्लर काफ़ी ज़्यादा आएगा। तो इस लेंस का ये भी काफ़ी बढ़िया फायदा। तो ये लेंस भी आप परचेज कर सकते हैं, बहुत बढ़िया है प्राइस के अकॉर्डिंग। तीसरा लेंस है गाइस बहुत ही बढ़िया, बहुत ही कमाल का, जो वाइड एंगल प्रोस्पेक्टिव से लव करते हैं, जिनको बहुत ही शौक है वाइड एंगल शॉट्स लेने का, वो है 10 टू 18 एम एम लेंस। ये लेंस काफी कमाल का है, पैसों के हिसाब से बढ़िया चीज है। क्यों बढ़िया है? सबसे बढ़िया बात यह है कि इसका प्रोस्पेक्टिव आप काफी वाइड 10 एम एम दिखा सकते हैं। 10 एम एम तो आप व्लॉगिंग भी करेंगे, खैर ये तो फोटोग्राफी की बात करें, बट आप व्लॉगिंग भी अगर करते हैं तो भी ये अच्छा लेंस है। तो जब आप स्ट्रीट फोटोग्राफी करते हैं, आपको ज़्यादा एरिया दिखाना है, ज़्यादा डिटेल दिखानी है, ज़्यादा अच्छी स्टोरी नरेट करनी है अपनी फोटोज़ के थ्रू, तो 10 टू 18 एम एम लेंस काफ़ी कमाल का लेंस है। इसके अलावा अगर आप ट्रैवल फोटोग्राफी करते हैं, आर्किटेक्चरल करते हैं, तो उस तरह के सिनेरियो में भी ये काफ़ी बढ़िया है। ये बेस्ट इसलिए क्योंकि इसका जो फोकल लेंथ है ना और इसका जो प्राइस है वो दोनों बढ़िया है। तो गाइस क्या होता है, जितने भी वैसे वाइड एंगल लेंस आते हैं ना, अगर मैं फुल फ्रेम की बात करूँ तो बहुत ही एक्सपेंसिव होती हैं, वाइड एंगल सच में महंगे आते हैं, बट ये वाला जो है काफ़ी बजट फ्रेंडली है और एक बिगनर के हिसाब से काफ़ी कुछ आप इसमें सीख सकते हैं। तो सीखने के पॉइंट ऑफ व्यू से ये लेंस काफ़ी कमाल की परफॉर्मेंस देता है, क्योंकि ज़्यादा डिटेल आपको मिल रही है, वाइड प्रोस्पेक्टिव है, पैसे भी कम है और 10 टू 18 एम एम तो फोकल लेंथ कमाल की है ही। अभी 10 टू 18 एम एम फोकल लेंथ ऐसे, अगर आपको एक्सट्रीम वाइड चाहिए तो आप 10 एम एम पर शूट कर सकते हैं, अगर आपको नॉर्मल प्रोस्पेक्टिव चाहिए तो आप 18 एम एम पर कर सकते हैं। तो वाइड से लेकर नॉर्मल प्रोस्पेक्टिव तक का जो सफर है फोकल लेंथ का वो कमाल का है। तो 10 टू 18 एम एम भी एक अच्छा लेंस है, आप एज ए बिगनर इसको भी परचेज कर सकते हैं। फोर्थ लेंस है उन लोगों के लिए जो कैमरा खरीदते हैं और उन्हें जूम करना बहुत पसंद है। हम कैमरा कई बार क्यों खरीदते हैं, हम अपने फोन से डिजिटली तो ज़्यादा जूम कर नहीं सकते, इसलिए हम कैमरा खरीदते हैं ताकि हम लेंस लगा के बहुत दूर तक फोटोज खींच सकें, चाहे बात हो वाइल्ड लाइफ की, चाहे बात हो ट्रैवल की, चाहे बात हो कैंडिड की। तो उस तरह के सिनेरियो में जब आप ज़्यादा जूम करना चाहते हैं तो आप पचपन ढाई सौ fifty five to two fifty M M lens use कर सकते हैं। ये स्पेशली उनके लिए जो जूम करके फोटोज़ पसंद करते हैं क्लिक करना। इस लेंस की खास बात यह है कि आप 55 से लेके ढाई सौ, फिफ्टी फाइव से लेके टू फिफ्टी एम एम तक की जो फोकल लेंथ है उसमें ज़्यादा कॉम्पोजिशन कर सकते हैं। कभी आप फुल क्लोजअप ले सकते हैं, कभी आप फुल पोर्ट्रेट ले सकते हैं, आप बहुत तरह की कॉम्पोजिशन कर सकते हैं। देखो गाइस, जितनी ज़्यादा फोकल लेंथ होती है उतना ही आप ज़्यादा कॉम्पोजिशन कर सकते हैं अपनी फ़ोटोज़ में, उतनी आपको वैरायटी मिल जाती है कि आप किस फोकल लेंथ में क्या कॉम्पोजिशन करते हैं। तो ये तो काफ़ी बढ़िया चीज़ है। इसके अलावा गाइज ये लेंस सबसे ज़्यादा बेस्ट है कैंडिड के लिए। अगर आप कैंडिड शूट करते हैं, पोर्ट्रेट्स करते हैं, या फिर आपको ट्रैवल शूट करना है, आप ट्रैवल कर रहे हैं कहीं पे, या फिर आप स्ट्रीट भी करते हैं, तो काफ़ी हद तक स्ट्रीट में भी इस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि कई बार हमें क्या होता है, हमें बहुत दूर से सब्जेक्ट को शूट करना होता है, हम पास नहीं जा सकते, या फिर हम हमारे पास इतना टाइम नहीं होता कि हम पास जाएँ। बहुत सारी ऐसी सिचुएशन होती है जहाँ हमें फास्ट काम करना होता है, तो उस तरह की सिचुएशन में इस लेंस को आप यूज़ कर सकते हैं। ये भी एक तरह का ऑलराउंडर लेंस है, आप इसको काफ़ी हद तक ज़्यादा से ज़्यादा सिचुएशन में यूज़ कर सकते हैं, चाहे बात हो कमर्शियल की, वेडिंग्स की, कैंडिडेट की, क्योंकि गाइस 55 नॉर्मल फोकल लेंथ है, 250 जो है जूम लेंथ है, तो आप काफ़ी बढ़िया इस लेंस से भी आउटपुट निकाल सकते हैं। और जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, जितना ज़्यादा फोकल लेंथ उतना ही बैकग्राउंड ब्लर। तो 250 mm पर जो गाइस जब आप शूट करेंगे तो आप ज़्यादा बैकग्राउंड ब्लर ला सकते हैं अपनी फोटोज में। और सबसे बड़ी बात, हमारे को एज ए बिगिनर क्या चाहिए, हर लेंस को यूज करने का एक्सपीरियंस चाहिए, तभी तो आप प्रोफेशनल बनेंगे। जब आप हर तरह के लेंसेज को यूज कर लेंगे, आपको तजुर्बा हो जाएगा कि आपने किस तरह से इस लेंस के साथ काम करना है। तो जूमिंग लेंस के साथ किस तरह से काम करते हैं, कैसे आपने बड़े लेंस के साथ काम करना है, स्टेबलाइज कैसे करना है, वो सारी जानकारी आपको इस लेंस को चलाने के बाद हो जाएगी। तो ये सभी लेंसेज जो मैंने आपको बताई ये बेस्ट है। चार लेंसेज जो हैं ये तो काफ़ी बढ़िया हैं, जिससे आप बहुत कुछ सीख पाएंगे। और जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया, इन सभी लेंसेज का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब ये चार लेंस जो है बेस्ट क्यों है, सबसे बड़ी बात ये आती है कि ये चार लेंस ही बेस्ट क्यों है। तो गाइस देखो, अगर आप ध्यान से देखो तो इन चारों लेंस की जो फोकल लेंथ है वो काफ़ी कमाल के, आपने ऑलमोस्ट सारी रेंज कवर कर दी ये चार लेंस अपनी किट में ऐड करके। सबसे पहले आप वाइड एंगल लेंगे, जिससे आप 10 टू 18 mm जो है वाइड एंगल प्रोस्पेक्टिव शूट कर पाएंगे। उसके बाद गाइज अगर आप लेते हैं 18 टू 135 तो 10 से 18 तो आपके पास लेंस हो ही गया, फिर 18 से 135 तक आपके पास फोकल लेंथ आ जाएगी, जिससे आप और भी जूम कर पाएंगे। आप और भी जूम करना चाहते हैं तो आप 55 टू 250 mm lens use कर सकते हैं। तो आपको वाइड से लेके एक्सट्रीम जूम तक पूरी फोकल लेंथ मिल गई। इसके अलावा अगर आपको प्राइम लेंस चाहिए, आपको ज़्यादा बैकग्राउंड ब्लर चाहिए, तो आप 50 mm 1.8 यूज़ कर सकते हैं। तो ये कॉम्बिनेशन काफ़ी बढ़िया है। इसके अलावा और भी काफ़ी अच्छे अच्छे लेंसेज आते हैं, बहुत ही बढ़िया आते हैं, बट उनके प्राइस ज़्यादा है, इसलिए मैंने वो रिकमेंड नहीं किया। एक बिगिनर के हिसाब से इन लेंसेज के प्राइस काफ़ी बजट फ्रेंडली है। तो ये सभी लेंसेज जो है काफ़ी बेस्ट हैं। I hope इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प हो सही लेंस परचेज करने में। इनकेस अगर आपके माइंड में कोई भी सवाल हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो।